नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Livecities देख रहे हैं। चर्चा बड़ी होगी, चर्चा काफ़ी बेहतरीन होगी। हमारे साथ बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी हैं और उनके हाथ में वो विधेयक है। सर एक मिनट, हम ये विधेयक देखेंगे। बिहार अपराध नियंत्रण विधेयक 2024 आज बिहार विधानसभा में पेश कर दिया गया है, सदन के पटल पर रख दिया गया है और इसकी सहमति भी अब मिल गई है। अरुण पांडे जी हैं, सब कुछ आपने पढ़ लिया है, जाना है। नीतीश कुमार ने जो नया कानून लाया है, नया विधेयक लाया है 2024 में, अपराध नियंत्रण, ये तो कानून के नाम से ही दिख रहा है। क्या है इसके अंदर, क्या कुछ खास बातें हैं?
नहीं देखिए, अभी बिहार में जिस तरह से संगठित अपराध हो रहा है, खासकर एक साइबर क्राइम, एक बड़ी जटिल समस्या हो गई है। नए नए तकनीक से अपराध हो रहे हैं। इसके बाद आज आम आदमी का जनजीवन भयभीत है। अभी पूरे बिहार में एक ज़मीन माफिया, कहीं किसी की ज़मीन हो, चाहे निजी ज़मीन हो, सरकारी ज़मीन हो, अब उसको इसमें वो प्रावधान नहीं है जिसकी कमी है, वो भी चर्चा आपसे करेंगे। पहले तो इसमें पुलिस और प्रशासन को इतनी शक्ति दी जा रही है।
छूट दी गई है,
हाँ, शक्ति दी जा रही है, छूट नहीं, शक्ति दी जा रही है, जो अब तक कानून में नहीं था। और इसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और कमिश्नर को भी पावर दिया गया है। कोई सलाह गुंडा एक्ट में कार्रवाई होगी, जिला बदर की कार्रवाई होगी, राज्य बदर की कार्रवाई होगी, और चाहे वो बालू माफिया हो, शराब माफिया हो, या जैसा मैंने आपसे कहा ज़मीन माफिया हो, भूमि माफिया हो, मतलब आज जो पूरे प्रदेश में एक ही माफियागिरी, ये संगठित अपराध चल रहा है।
मतलब माफियाओं को खत्म करने के लिए।
हाँ, माफियाओं पर अंकुश के लिए उनके द्वारा जो अवैध कमाई हो गई है। अभी तो देखिए ना, बिहार में शराबबंदी है और एक अनुमान है कि 20 से पच्चीस हज़ार करोड़ का काला कारोबार हो रहा है।
पच्चीस हजार करोड़।
हाँ, पच्चीस हज़ार करोड़ का। उसी तरह से बालू, जब से बालू पर हाथ सरकार फेरी है, बालू का देख लिए, जो बालू कभी तीन हज़ार रुपये ट्रैक्टर बिकता था, आज वो आठ हज़ार रुपये ट्रैक्टर बिक रहा है। पूरी माफियागिरी जिस ढंग से, इसमें एक बात जो मैं देख रहा था, पुलिस और प्रशासन को तो आपने शक्ति दी है, जो इस तरह से अवैध कमाई होगी, संपत्ति जब्त करेंगे, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, कार्रवाई हाँ हाँ, जैसे सीआरपीसी आईपीसी जो बना हुआ है, वर्चुअली धारा कानून वही है, शक्ति दे दी गई है जो पुलिस महकमा है उसको एक्ट करने का।
हम्म, मतलब केंद्रीय जांच एजेंसियां जैसे करती हैं, ईडी सीबीआई की तरफ।
और फिर इसमें कैसे करेंगे, जो मैंने आपसे कहा कि जिला बदर होगा, उसकी संपत्ति जब्त होगी, ये सारा अधिकार पुलिस को दिया जा रहा है। डीएसपी और इंस्पेक्टर रैंक का अधिकारी जा कर के रेड करेगा और फिर जब उसको जिला बदर करना होगा, राज्य बदर करना होगा या संपत्ति जब्त करनी होगी, कोई प्रशासन किसी को यदि सूचना दे कि अमुक व्यक्ति जो है इस तरह से अनलॉफुल तरीके से संपत्ति अर्जित कर रहा है, चाहे वो जैसा मैंने आपसे कहा कि बालू का कारोबार, शराब का कारोबार, ये विडम्बना है ना कि बिहार में शराबबंदी आए दिन रोज़ सुर्खियाँ बनती है कि फलना जगह पचास लाख की शराब पकड़ी गई, फलना जगह पाँच ट्रक शराब पकड़ी, आखिर क्या हो रहा है?
हम्म, लोग मर जाते हैं।
हाँ, मैं मानता हूँ कि मरना एक अलग विषय है। एक तो ये पूरी विफलता जो है कानून रहते स्थानीय पुलिस की संलिप्तता, जो माफिया है उसमें सफ़ेद पोश भी हैं समाज में लोग ऐसे, और अनलॉफुल करने वाले को कहीं सामाजिक संरक्षण भी मिलता है। ये अभी जो कार्रवाई बनी है, यदि सचमुच पुलिस में ईमानदारी से एक्ट करेगी तब बहुत हद तक इस पर अंकुश लग सकेगा। अब किसी ने, सब लोग समाज के सामने है कि किसी ने एक निश्चित समय अवधि में, चाहे वो शराब के धंधे से, बालू के कारोबार से या ज़मीन माफियागिरी से, माने ज़मीन जैसे किसी की निजी संपत्ति है और वो विवाद दिखा करके उसकी ज़मीन लिखवा ली, उससे एग्रीमेंट कर लिया, फिर उसको इसी तरह से प्लॉटिंग करके वो बेचता है। इस सब में जो एक डर डर भय जो स्थिति है, प्रशासन को यदि इसकी जानकारी मिले, प्रशासन इस पर कार्रवाई करेगा तो निश्चित रूप से बहुत हद तक एक समाज में अलग संदेश जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि करेगा कौन? पुलिस को आप अधिकार तो दे रहे हैं, इन सारी गड़बड़ियाँ तो पुलिस के ही कारण हो रही है, पुलिस संलिप्त है, आप उसको और अधिकार दे रहे हैं, मतलब ये एक सबसे अधिक सावधानी बरतने की यहाँ भी जरूरत है सरकार को। इसमें मैं देख रहा था कानून में एंसरेबिलिटी होनी चाहिए। जैसे आज बिहार में काम चर्चा है कि थाना बिकता है, थाना कौन बेचता है, मतलब वहाँ पोस्टिंग के लिए पैसे का लेन देन होता है, ये आम चर्चा है। आज पुलिस का भय समाप्त, फियर ऑफ लॉ जिसको आप बोलते हैं, फियर ऑफ पुलिस जिसको है वो समाप्त हो गया है। इस इस कानून में तो आप अधिकार दे रहे हैं सबको, सब कार्रवाई कीजिए, जो अनलॉफुल तरीके से संपत्ति अर्जित कर रहे हैं उनके खिलाफ जो कुछ अधिकार संपन्न किया गया है, उसमें मैं देख रहा था कि पिछले कानून को निरस्त करके बिल्कुल नया कानून है, तो ध्येय मंशा तो इसमें अच्छी है।
देखिए, आपने तो कहा ना सर कि डीएम और कमिश्नर को पावर दिया गया है,
हाँ, नहीं पावर दिया गया है, वो सर्टेन पावर है, सब कुछ एक्ट नहीं ना करना है तो पुलिस को एक्ट करना है। अंततः कहीं डीएम जा करके और कमिश्नर जाके या सलाहकार बोर्ड जो होगा वो तो एक प्रारूप तैयार करता है। अंततः ईमानदारी कहाँ होनी चाहिए?
एग्जीक्यूशन जहाँ होता है।
हाँ, जहाँ इंस्टीट्यूशन होता है, जहाँ लॉ ब्रेक करने वाले लोग हैं उसके खिलाफ इमीडिएट कार्रवाई करने का तो काम हमारे यहाँ सीआरपीसी आईपीसी में पुलिस को मिला है। रोना यही है, आप अधिकार संपन्न करना बहुत अच्छी बात है, एक मैसेज आएगा कि सरकार की प्रतिबद्धता है कि आप कहीं बालू माफिया, शराब माफिया, ज़मीन माफिया, इस तरह से जो अनलॉफुल तरीके से करके, और ये बात सही है कि समाज में एक अजीब सा माहौल बन गया है, ऐसे लोगों को सत्ता संरक्षण है। अब तो लोग संसद और विधानसभा में ऐसी छवि के धनी लोग जा रहे हैं, जिसकी छवि है कि वो बालू माफिया है, वो विधानमंडल के सदस्य तक भी बन रहे हैं।
हम लोग जानते भी हैं इसके बाद में।
हाँ, जानते भी हैं। तो ये क्या हो रहा है आखिर? पुलिस को आप अधिकार तो देना ही चाहिए पुलिस को।
तो आप मानते हैं कई मायने में नीतीश कुमार ने कानून लाकर ये सही किया है कुछ?
हम्म। हाँ बिल्कुल, कानून तो लाना ही चाहिए था। आखिर जो कानून तोड़ने वाले एक संगठित अपराध जिस ढंग से हो रहा है, आखिर उसको जब कानून कहीं कमजोरी है तो कानून आप दीजिए, अधिकार दीजिए, लेकिन इम्प्लीमेंटिंग करने वाली जो एजेंसी है, आप अधिकार देने के बाद कैसे ईमानदारी से उसको लागू करें, एक बड़ा सवाल ये होगा। और यदि सचमुच में इसका एक मैकेनिज्म डेवलप करना होगा, एंसरेबिलिटी बनानी होगी। मैंने देखा है इसमें कुछ समय अवधि दी गई है सबको कि बट अब तो देखिए नया जो सीआरपीसी आईपीसी है या साक्ष्य अधिनियम था, वो केंद्र सरकार ने ही उस पूरे संसद ने उसको संशोधित कर दिया है। एक जुलाई से पूरे देश में जो अंग्रेज़ों के ज़माने में बने कानून थे सब अब निरस्त हो गए, नया कानून हो गया है। तो नया कानून बनाना एक अलग बात है और उसको इम्प्लीमेंट करने वाली जो एजेंसी है ना, वो उस पर ही सबसे अधिक ध्यान देने की भी ज़रूरत है। अब न्यायालय में मामला जिस ढंग से लंबित होता है त्वरित न्याय, हालांकि मैंने देखा है जो नया कानून बन रहा है, एक जुलाई से जो कानून आ रहा है उसमें है कि नहीं, कोर्ट के लिए भी समयावधि तय की जा रही है कि आपको तीन साल में केस को डिस्पोज ऑफ करना है। अभी तो 25-30 लाख की संख्या में कोर्ट में केसेज पेंडिंग है। मतलब ये है कि कोई अपराध करता है तो सज़ा नहीं मिलती है। अब जो सज़ा नहीं मिले तो फिर समाज में भय कैसे जाएगा? कानून का भय तब न होगा कि कानून तोड़ने वालों को सज़ा मिले। तो अभी जो आज बिहार अपराध नियंत्रण जो विधेयक आज लाया गया है, आज विधान परिषद से भी पास होगा, एक नया कानून बनेगा। सोच और ध्येय अच्छा है, लेकिन अब सबसे बड़ी चुनौती ये होगी कि जिसको आप ये अधिकार दे रहे हैं वो ईमानदारी से इसको लागू कैसे करें, उसमें पारदर्शिता होनी चाहिए और जन विश्वास बढ़े। अभी तो लोग अभी शिकायत लेकर जाने में ही डरते हैं पुलिस के पास, पता नहीं वहाँ संरक्षण मिलेगा कि उल्टे जो लोग अनलॉफुल करने वाले हैं उसकी मदद हो जाएगी। इस चीज़ को सरकार कैसे ब्रेक करेगी? और फिर अभी तो सरकार ने किया है कि थाना स्तर पर मामले का अनुसंधान अलग अधिकारी करेंगे, लॉ ऑर्डर का काम अलग देखेंगे। मुख्यमंत्री की मंशा अच्छी है, लेकिन इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंटेशन के स्टेज पर अभी बहुत जगह कमजोरी दिखती है। मैं मानता हूं कि आज बिहार में एक जो जनमानस में, खासकर जब नीतीश कुमार पहली बार सत्ता में आए थे, ये मैं बात कर रहा हूँ जब फर्स्ट स्टेज था 2005 में आए थे, आ तो फर्स्ट थ्री इयर्स और पाँच साल लोगों ने एक बदलाव महसूस किया था। बाल के बाद के कालखंड में कहीं नहीं कहीं प्रशासनिक शिथिलता या यूँ कहे कि कमजोरी दिख रही है। इस कानून से एक सचमुच जो अनलॉफुल लोग हैं, संगठित अपराध कर रहे हैं, उस हाँ हाँ बिल्कुल उसमें उसे वो नकील कसने के लिए एक नया कानून सरकार लेकर आ रही है।
जो माफिया लोग हैं, बड़े बड़े माफिया, उन पर नकेल कसी जाएगी।
अब उस इसी ढंग से इसको प्रभाव तरीके से इसके इस्तेमाल की ज़रूरत है, इसमें पारदर्शिता भी रहे और जन विश्वास सबसे बड़ा है, जन विश्वास पैदा करना। आज सोसाइटी में ऐसे लोग जो गलत मीन से पैसा कहीं कमा रहे हैं, जो मैंने आपसे बात की, चाहे शराब, चाहे ज़मीन माफियागिरी या बालू माफियागिरी से, ऐसे लोग पर तो अंकुश रहना ही चाहिए। समाज में अभी अनलॉफुल काम करने वालों की संख्या मेजोरिटी में नहीं होते हैं, उस उसकी संख्या तो 10-15 परसेंट होता है, पचासी परसेंट तो समाज में मूक दर्शक देखने वाले लोग होते हैं। अब ऐसे लोग पर अंकुश के लिए सरकार की यदि मंशा और ध्येय अच्छा है, ये कानून बना है, अब इसको उसी ईमानदारी से प्रभावकारी से यदि लागू किया जाएगा तब इस नए कानून का ध्येय उद्देश्य पूरा होगा। ये एक बड़ी चुनौती होगी सरकार के सामने।
देखिए, सरकार के सामने बड़ी चुनौती होगी। अपराध नियंत्रण कानून 2024 को अब लागू किया जाना है। सदन के पटल पर वो विधेयक जो है रखा जा चुका है। अरुण पांडे जी हमारे साथ थे। खुलकर जो ये पूरा पुलिंदा है कागज़ों का, जो इस विधेयक के बारे में पूरी जानकारी देता है, उसे हमें आसान शब्दों में इन्होंने बताया है। यह इनके हाथ में विधेयक है और बिहार विधानमंडल में अब इस कानून पर चर्चा होगी, बहस होगी, लेकिन इस कानून को पास हो जाना ये बात भी तय है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।